अष्टावक्र प्रवचनमाला में ओशो कहते हैं कि करना कुछ भी नहीं है, कृपया इसका मतलब समझाएं। ये भक्तों की बात है, ये संतों की बात है, ये साधकों की बात है कि हमें अकर्ता भाव में जीना है। सामान्यतः हम कर्ता भाव में जीते हैं। कर्ता भाव अहंकार है कि करने वाला मैं हूँ, ये मैं हूँ, ये मैं अहंकार है, इससे मुक्त हो जाना है। उसी बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि तुम ये जो कर्ता भाव है इससे तुम मुक्त हो जाओ। ये कैसे मुक्त हो जाओ, क्यों मुक्त हो जाओ? कि ये संसार जो है एक लीला है, एक नाटक है, और इस नाटक की पटकथा कौन लिखता है? इस नाटक की पटकथा स्वयं परमात्मा लिखता है, और हम जैसा रोल मिला है उसके अनुसार हम अभिनय करते हैं। तो हम अभिन-, अभिनेता हैं, लेकिन अगर अभिनेता मान लें कि वो सचमुच में वो अभिनय नहीं कर रहा है, वो उसको ही सच्चा मान ले, तो फिर निश्चित रूप से उसमें कर्ता भाव आ जाएगा। तो ये, ये सारी पटकथा जो शुभ और अशुभ जो पात्र है, कुछ पात्र शुभता का अभिनय करते हैं, कुछ पात्र अशुभता का अभिनय करते हैं, ये एक नाटक है, एक लीला है। और असली करने वाला जो कर्ता पुरुष है वह राम है। और जब राम कर्ता पुरुष है तो तू निश्चिंत हो जा, सब वही कर रहा है, तो फिक्र किस बात की है, चिंता किस बात की है, जब वही सब कुछ करता है। जिसके लिए अष्टावक्र स्वयं कहते हैं, धन्य है हो गया जो परम आलसी। गजब का वक्तव्य है, बड़े साहस का वक्तव्य है। कहते हैं जो परम आलसी, सामान्यतः जो आलसी व्यक्ति होता है हम उसकी निंदा करते हैं, लेकिन कह रहे हैं अष्टावक्र की आलसी क्यों, आलसी शिरोमणि हो जाओ, परम आलसी हो जाओ, और वो व्यक्ति धन्य है, उसकी सराहना कर रहे हैं, उसकी प्रशंसा कर रहे हैं। क्यों? राम पर छोड़ सब कर्म होता सुखी, क्योंकि सारे कर्म वो राम को सौंप देता है कि करण करावन तुम हो, हम क्यों फिक्र करें। इसी बात को कई संतों ने कहा है, अपने अपने ढंग से कहा है, लेकिन कई संतों ने ये बात कही है, केवल अष्टावक्र की बात नहीं है। जैसे मलूक दास कहते हैं, अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, दास मलूका कह गए सबके दाता राम। देखो अजगर है, कौन सा काम कर रहा है, चुपचाप कहीं बैठा हुआ है और उसका शिकार खुद ही चल करके उसके पास आ जाता है। पंछी करे न काम, कौन सी नौकरी करता है, पंछी की व्यापार करता है, जहाँ बैठ जाता है आसपास वहीं दाना चुगने लगता है, उसको मिल जाता है। तो अजगर करे न चाकरी, पंछी करे न काम, और दास मलूका कह गए सबके दाता राम।
राम सबको दे रहा है, देखते हो कोई भूखा प्राणी नहीं रहता। जीव जंतु नाना प्रकार के समुद्र में रहते हैं, जंगल में रहते हैं, धरती पर रहते हैं, लेकिन कोई भूखा तो नहीं मरता। सबका जो रिजुक है, सबका जो दाना पानी है, सबका जुगाड़ तो परमात्मा कर ही रहा है। इस बात को नानक देव जी बड़े प्यारे अंदाज में कह रहे हैं। कहते हैं कि एक ओंकार सत्य नाम, परमात्मा कैसा है? एक है। ऐसा नहीं दस परमात्मा, एक ही सत्ता है, एक ही परमात्मा सत्ता है। और वो किस रूप में है? ओंकार। ओम इति ब्रह्म छांदोग्य उपनिषद का ऋषि कहता है। ओंकार अनाहत नाद के रूप में उसकी गूंज हो रही है, उसकी उपस्थिति को ओंकार के माध्यम से जान सकते हो। एक ओंकार सत्य नाम, उससे वही ओंकार सच्चा नाम है। बाकी जैसे तुम कहते हैं पेड़, पेड़ कहाँ है? परमात्मा ही प्रेम, वो ओंकार ही प्रेम बन गया है। तुम कहते हैं हाथी, हाथी कहाँ है? वह तो ओंकार का ही एक रूप है, परमात्मा का ही एक रूप है। और कर्ता पुरुष कहते वही करने वाला, करण करावन सब परमात्मा है। तुम व्यर्थ में अपने को कर्ता मान करके अहंकार पालते हो। निर्भव कैसा, उसको कोई भय नहीं है, निर्भय, उसको किसी से बैर नहीं है। अकाल मूर्त, तो कालातीत है, समय में बंधा नहीं है। अजूनी स्वयंभम गुरु प्रसाद, वो योनि में नहीं आता, अवतार बन करके नहीं आता। और स्वयं भू है वो, उसको किसी ने बनाया नहीं। लेकिन कैसे जानोगे उसको? गुरु प्रसाद, गुरु की कृपा से उसको जानोगे। तो असली बात है कि वो जो परमात्मा है, सृष्टि करता है, वही है और वही कर, करने वाला है, सब वही करता है। हम केवल माध्यम हो जाते हैं। हम अपनी जैसा उस पटकथा लिखने वाले ने जैसा हमको भूमिका जैसी दी है, बस उसके अनुसार अपना आचरण करते हैं। लेकिन कभी-कभी भ्रम पाल लेते हैं कि हम कुछ करने के लिए स्वतंत्र स्वतंत्र नहीं है। जैसी पटकथा लिखी हुई है, जैसा डायलॉग लिखा हुआ है, बस वही हमें बोलना है, वही हमको करना है। सिद्धार्थ गीता में हमने इसको लिखा है, सब कुछ करता राम है, सब करने वाला बस केवल राम है। और सब कुछ करता राम है, अकर्ता और न कोई, कोई और करता नहीं है। इस बात को संत ठीक से जानते हैं कि राम ही सब कर रहा है, तो काहे होत अधीर नर, राम करे सो होए। इसलिए जब शुभ और अशुभ में द्वंद्व हो जाता है, शुभ अशुभ में जब युद्ध होने लगता है, तो फिर हम अधीर हो जाते हैं, कहीं अशुभ जीत न जाए, शुभ हार न जाए, दुष्ट दुष्ट जीत न जाए, सज्जन हार न जाए। तो ये द्वंद्व तो क्योंकि अंत में अंत में तुम देखोगे सत्य की विजय होती है, सत्यमेव जयते। हाँ, नाटक चल रहा है, नाटक में तुम जानते हो नायक होता है, खलनायक होता है। अगर ये थोड़ा द्वंद्व चले नहीं, अगर ये खेल चले नहीं, तो खेल में मज़ा नहीं आता है। तो इसलिए खेल को चलने दो, लेकिन अंतिम विजय सत्य की होती है। इसलिए तुम अधीर मत हो।
सिद्धार्थ गीता में अन्यत्र हमने लिखा है, सकल काज करता प्रभु, सारा काम प्रभु करता है। मूर्ख करे गुमान, लेकिन मूर्ख सोचता है कि करने वाला वो है। मूर्ख है वो व्यक्ति जो सोचता है कि उसके करने से कुछ हो रहा है। आ कर्ता भोक्ता राम है, ये और भी क्रांतिकारी बात है, करने वाला भी वही है और भोक्ता भी वही है, भोगने वाला भी वही है, क्योंकि सबके भीतर विद्यमान है। अगर कोई आदमी दुखी हो रहा है तो परमात्मा भी तो उसमें दुखी हो रहा है, किसी को कष्ट हो रहा है तो परमात्मा को भी तो कष्ट हो रहा है, तो उसमें बैठ करके परमात्मा फल का भी तो भोक्ता हो रहा है। परेशान इंसान, लेकिन इंसान व्यर्थ ही परेशान होता रहता है। इसको, इस बात को गोविंद गीता में हमने लिखा है, सभी घटनाएं खुद ही घट रही हैं, बस एक एक नियम के अनुसार, एक हुक्म के अनुसार घटनाएं घटती रहती हैं, खुद ही घटती रहती हैं। सभी घटनाएं खुद ही घट रही हैं, सोचता है क्या? इसलिए क्यों इतना सोच विचार क्यों कर रहे हो? <clears throat> जो होता रब उसे करता है, माथा नोचता है क्या? जो भी हो रहा है उसको रब कर रहा है, परमात्मा कर रहा है। तू अपना माथा क्यों नोच रहे हो, तू क्यों परेशान हो रहे हो? इसलिए जो भी हो रहा है वो सब अस्तित्व की मर्जी से हो रहा है, इस परम नियम से हो रहा है। इस बात को ठीक से समझ लो कि सृष्टि जो है वो अस्तित्व की एक लीला है, वो लीला के अनुसार सारी चीज़ें हो रही है। उसकी पटकथा जैसी परमात्मा ने लिखी है उसके अनुसार चीज़ें होती हुई दिखाई दे रही है। इसलिए उसमें क्या करना है कि अपने को उसमें ढालो, परेशान मत हो, क्योंकि जैसे ही जैसे ही जैसा ढांचा परमात्मा ने बनाया है उसके अनुसार ही चीज़ें होंगी और तुम्हारे सोचने से तो कुछ होगा नहीं। जहन के वास्ते सांचे तो न ढालेगी हयात। ये ज़िंदगी जो है ना, ये और तुम्हारे भावों के अनुसार ज़िंदगी अपने को नहीं ढालेगी। जहन के वास्ते सांचे तो न ढालेगी हयात, जहन को खुद ही सांचे में ढलना होगा। जैसा सांचा है बस वैसा ही तुमको ढल जाना है। फिर देखो काहे का दुख, काहे की चिंता, काहे की कोई तकलीफ़। इस बात को नानक देव जी बड़े प्यारे अंदाज में कह रहे हैं, हुक्मी हुक्म चलाए राह। ये जो हुक्मी है, परमात्मा है, इसने परम नियम बना लिया, जिसको रीत कहते हैं, जिसको हुक्म कहते हैं, जिसको ताओ कहते हैं। एक परम नियम उसने बना लिया है, उसके अनुसार अगर तुम चलो तो कोई तकलीफ़ नहीं है। तो हुक्मी कहते हैं नानक देव, मैं तो उसके परम नियम के अनुसार चलता हूँ, और नानक बिग से बेपरवाह, और फिर मैं विकसित होता हूँ, मैं चलता हूँ और मैं अपने में अपने को विकसित होता हुआ महसूस करता हूँ और मुझे कोई चिंता या परवाह नहीं रहती, क्योंकि मालिक है, ये मालिक का खेल है, उसके अनुसार दुनिया चल रही है, हमें क्या चिंता लेना है। तो कुल मिलाकर के जब कहते हैं कि ये ओशो कहते हैं कि करना कुछ भी नहीं, या अष्टावक्र कहते हैं कि करना कुछ भी नहीं, तो उसका कुल मतलब यह है कि जीवन को कैसे जीना। इसी को कृष्ण कहते हैं निष्काम कर्मयोग। निष्काम कर्मयोग करो। कृष्ण बार बार अर्जुन को समझाते हैं कि अर्जुन निष्काम कर्मयोग करो। निष्काम कर्मयोग का क्या मतलब हुआ कि फल की कामना से मुक्त होकर कर्म करो, ये निष्काम कर्मयोग है। कि फल की कामना है कि अर्थात मेरे अनुसार चीज़ें हो, मेरे उद्देश्य के अनुसार चीज़ें हो, ये फल की कामना है। ऐसा मत कर, तुम उद्देश्य रखो। कर्म करने के लिए उद्देश्य रखना ज़रूरी है। गड़बड़ तब हो जाती है जब तुम सोचने लगते हो कि जैसा मेरा उद्देश्य उसके अनुकूल ही उसको फल मिले, ये गड़बड़ है। फल उसने जैसा करना है वो वो करेगा, वो चीज़ें उसके अनुसार होगी, परमात्मा के अनुसार होगी, परम नियम के अनुसार होगी, हुक्म के अनुसार होगी, तुम्हारे अनुसार नहीं होगी। हाँ, तुम्हारी स्वतंत्रता है कि तुम कर्म करो, और इसमें भी बहुत कुछ स्वतंत्रता नहीं है। तुम देखोगे कि ऐसी ही प्रेरणा तुमको मिलती है जैसी रब ने तुम्हारे लिए कर्म निर्धारित किया हुआ है। कर्म करने का, या ऐसे कह सकते हो कि कर्म करने का मजा लेना निष्काम कर्म योग है। सामान्यतः संसारी कौन है? जो फल का मजा लेता है, जो सफलता मिल गई मिठाई बांटता है, खुशियां जाहिर करता है, नहीं, वो संसारी है। लेकिन कर्म करने में परमात्मा ने तुमको कर्म करने का मौका दिया, अवसर दिया, क्या ये कम है? तो कर्म करने का मजा लो, उसको एंजॉय करो, ये निष्काम कर्म योग है। ऐसा भी कह सकते हो, अकर्ता होकर कर्म करना निष्काम कर्म योग है। अर्थात कि मैं करने वाला नहीं हूँ, करने वाला भी राम है, भोक्ता भी राम है। हमको तो जैसा वो नचाता है हम नाचते हैं, जैसा कराता जो कराता है हम करते हैं। तो अपने को हटा लो बीच से, अकर्ता बन जाओ, माध्यम बन जाओ। या ऐसा भी कह सकते हो कि ईश्वर प्रणिधान के साथ कर्म करना निष्काम कर्म योग है। पतंजलि कहते हैं ना, तप स्वाध्याय ईश्वर प्रणिधान, कि ईश्वर को समर्पित कर दो। त्वदीयम वस्तु गोविंदम, ऋषि कहता है त्वदीयम वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयत, कि तुम तुम्हारा ही सब दिया हुआ है और तुम्ही को हम सब सौंप देते हैं। तो जो भी फल प्राप्त होता है उसको भी तुम परमात्मा को सौंप दो, इसको ईश्वर प्रणिधान कहते हैं। ये भी निष्काम कर्मयोग है। और इसको कृष्ण बड़े प्यारे अंदाज में गीता में कह रहे हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन। हे अर्जुन, कर्म करने का, इस पल में जो कर्म तुम्हारे सामने है वो कर्मण्य है, उसी को करने का तुम्हारा अधिकार है, फल पर तुम्हारा कोई अधिकार नहीं है। ऐसा जान करके तुम कर्म करो, ये निष्काम कर्म योग है। इस बात को गुरु अर्जुन देव जी बड़े प्यारे अंदाज में कह रहे हैं, जो तुम करहु सोई भल हमरे।
कहते हैं, हे गोविंद, जो तुम करते कराते हो, जो तुम परिणाम देते हो, वही हमारे लिए शुभ है। हमको क्या पता हमारे लिए क्या अच्छा है, क्या बुरा है। जो फल तुम देते हो, जो परिणाम तुम देते हो, वही हमारे लिए भला है, ये हमको पता चल गया है। इस बात को गुरु अर्जुन देव जी अन्यत्र कहते हैं, जे करावे से करना आ नानक दास तेरी सरना। कहते हैं, हे गोविंद, जो तुम कराते हो वही हमको करना है, हम तो तेरी शरण में है। ये भी निष्काम कर्मयोग है। भक्त राम प्रसाद निष्काम कर्मयोग को परिभाषित करते हैं, कैसे करते हैं? तुम्हार कर्म तुम ही करो माँ। माँ गोविंद को कह रहे हैं, बंगाली संत गोविंद को स्त्रैण रूप में देखते हैं, कहते हैं, हे माँ, ये सब कर्म जो हैं, ये वो सब तुम्हारे किए हुए हैं, तुम्हारे कर्म, ये सब तुम्हारा कर्म है, ये तुम्ही को असाइंड है, हम तो तुम्हारे माध्यम है, तुम्हार कर्म तुम ही करो माँ, लोके बोले करे आमी। लेकिन लोगों की मूर्खता को तो देखो, वे कहते कि मैं करने वाला हूँ। सकली तुम्हारी इच्छा, तारामयी तारा तुम्ही, ऐ माँ तारा, हे गोविंद, ये सब तुम्हारी इच्छा से संपादित होता है। इसको एक संत कहते हैं, सीताराम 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 कहिए, आ जाही विधि राखे राम ताही विधि रहिए। जैसे परमात्मा रखे, जाही विधि राखे राम। ये चार गोल्डन वर्ड्स बड़े बहुमूल्य हैं, ये ये स्वर्णिम अक्षरों में लिखने लायक है कि जैसा परमात्मा हमें रखे वैसे हम खुश हैं। वह बस जो करावे वो करेंगे, जैसे बिठावे बैठेंगे, जैसे चलावे चलेंगे। ये निष्काम कर्मयोग है। सार संक्षेप में कह सकते हो कि संतोष और कर्मठता का जो संगम है वो है निष्काम कर्मयोग। फल के प्रति संतोष है, फिर भी कर्मठता में कोई कमी है नहीं है, पुरुषार्थ में कोई कमी नहीं है, सब काम उसका जान करके उसकी नौकरी कर रहे हैं, उसकी सेवा कर रहे हैं, ऐसे भाव से कर्म करना निष्काम कर्मयोग है। और इसी बात को एक तरह से जब तुम करता न रहे, अकर्ता हो गए, तो करण करावन सब राम है। इसलिए ओशो कहते हैं कि करना कुछ भी नहीं। यही बात अष्टावक्र करें, यही बात सभी संत कह रहे हैं। तो सत्संग को यही विराम देते हैं। हरिओम तत्सत।
नॉलेज।